जय माता की जय। अगर हमारी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक सब्सक्राइब कीजिएगा। जय माता की। jitiya vrat किसे कहते हैं और जितिया के लिए पूजा विस्तार रूप से किया जाता है। jitiyavrat कहें या जीवित पुत्रिका व्रत, महिलाएं अपनी संतान की सलामती और दीर्घायु के लिए करती हैं। और इस दिन भगवान जीमूतवाहन की पूजा करती हैं। और कौन थे भगवान जीमूतवाहन और क्यों होती है jitiyavrat में इनकी पूजा, आइए जानते हैं। इसके बारे में विस्तार रूप से मैं आप लोग के बीच बताने जा रहा हूं। और मेरी वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब कीजिएगा। jitiyavrat का आरंभ आज से हो चुका है, जो कि 2023 में 6 तारीख से नहाए खाए के बाद से व्रत रखने वाली महिलाएं स्वास्थ्य सात्विक भोजन करके व्रत करने का संकल्प लेंगी और निर्जल व्रत का आरंभ कल यानी 6 अक्टूबर से होगा। इस व्रत में महिलाएं भगवान जीमूतवाहन की पूजा करती हैं और उनसे अपनी संतान की लंबी उम्र की कामना करती हैं, सलामती के लिए प्रार्थना करती हैं। आज हम आपको बता रहे हैं आखिरी कौन भगवान जीमूतवाहन और jitiyavrat में क्यों होती है इनकी पूजा। भगवान जीमूतवाहन पौराणिक युग में एक गंधर्व राजकुमार थे।
और वे उनके पिता बेहद उदार और परोपकारी व्यक्ति थे। पहले उनके पिता ने राजपाट छोड़कर अपने पुत्र को राजा बना दिया और फिर जीमूतवाहन का भी राजकाज में मन नहीं लगा। वह भी अपने पिता के साथ वन में जाकर रहने लगे। यहाँ आकर उनका विवाह मलयवती नामक कन्या से हुआ। जीमूतवाहन को एक दिन वन में एक वृद्ध महिला रोती हुई अवस्था में मिली। उन्होंने उस महिला से रोने का कारण पूछा तो उन्होंने बताया कि गरुड़ पक्षी को नागों ने वचन दिया है कि वह पाताल लोक में न प्रवेश करें, इसके लिए वे रोज एक नाग उनके पास आहार के लिए भेज दिया करेंगे, ताकि गरुड़ उस नाग को खाकर अपनी भूख शांत कर सके। उस वृद्ध ने बताया कि आज गरुड़ के पास जाने की बारी उनके बेटे शंखचूड़ की है। उन्होंने महिलाओं को आश्वासन दिया कि यह उनके बेटे को कुछ नहीं होने देंगे। जीमूतवाहन पक्षीराज गरुड़ के पास स्वयं गए। चूँकि जीमूतवाहन लाल कपड़े में लिपट कर वहां गए थे, इसलिए गरुड़ पक्षी उनको पहचान नहीं पाए और उन्हें नाग समझकर अपने पंजे में दबाकर उड़ गए। जब एक पहाड़ के शिखर पर रुके और जीमूतवाहन से पंजे से निकाल कर खाने लगे, खाने चले तो देखा कि जीमूतवाहन तो एक मनुष्य है और दर्द से बुरी तरह से कराह रहा है। उन्हें जीमूतवाहन पर दया आ गई और उन्होंने उसे मुक्त कर दिया। फिर जीमूतवाहन ने उन्हें सारी घटना बताई और नागों का भक्षण न करके प्रार्थना की, पक्षीराज गरुड़, जीमूतवाहन के साय और दया को देखकर काफ़ी प्रश्न हुए और उन्होंने वचन दिया कि अब कभी भी नागों का भक्षण नहीं करेंगे। इस प्रकार राजा जीमूतवाहन ने अपने साहस और सूझबूझ से एक माँ के बेटे को जीवन दान दिलाया। तब से राजा जीमूतवाहन भगवान के रूप में पूजे जाने लगे और सभी माताएं अपनी संतान के लिए जीवित पुत्रिका व्रत रखकर उनकी पूजा करने लगी और उनकी लंबी उम्र की कामना करने लगे।